हलो एन वेलकम टू माई चैनल ये है एश गॉट आप गूगल में चेक कीजिए इसको खाने के कितने फाइदे हैं लेकिन खाने के लिए इसको कैसे अपने डाइट में रोज इनकॉर्पोरेट किया जाए और सब इसको बिना किसी नखरे के खा ले तो इसके लिए मेरे पास एक बहुत ही इजी टिप है तो जैसे हम आटा गुनते हैं आप आटे को पानी के साथ मत गुण दिये पानी के पजाए एश कॉट लीजिए इसको बौश कीजिए छीलिए और इस तरह से ग्रेट कर लीजिए अगर आपके पास ग्रेट करने का टाइम नहीं है तो आप इसको मिक इसको इसी एश कॉट के साथ गुंत लीजिए और जैसे आप अपने सिंपल चपाती या प्राठा जो भी बनाना चाहते हैं आप इससे बनाईए अब इस एश कॉट का अपना कोई टेस्ट नहीं होता है तो आप जैसे आटा गुंदेंगे आपका रोटी में कोई टेस्ट का डिफरेंस नहीं होगा रोटी आपको वैसे ही टेस्ट देगी जैसे की पानी से गुते हुए आटे की होती है तो यह एक ट्रिप है आप अपने आटे को गुंदिए एश कॉट के इस पल्प के साथ अगर अगर स्टिल यूट वांट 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 आपको पसंद है तो यह सुपर हेल्दी है और इसमें आपका टाइम भी खराब नहीं होगा और फैमिली में भी कोई इसको खाने से मना नहीं करेगा तो अब इसको नॉर्मल आटा गुंदूंगी और इस तरह से इसकी चपाती बना दूंगी अगर प्राठा बनाना है तो प्राठा बना दूंगी और इस तरह से हम एश कॉट को अपने खाने में डेली इंकॉर्पोरेट कर सकते हैं तो आप भी यह टिप्यूस कीजिए और ब